जय माता दी दोस्तों, मेरी नई वीडियोस के लिए मेरा चैनल Subscribe कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें।
जय माता दी दोस्तों, मैं आपका इंजीनियर शर्मा एक बार फिर आपके लिए अपनी नई वीडियो लेकर आया हूं। मेरी इस नई वीडियो में मैं आपको नागों के रहस्य के बारे में बताऊंगा। तो चलिए अब हम डिटेल पर आते हैं। नाग रहस्यम अर्थात विषदंत रहस्य। भविष्य पुराण में वर्णित है सांपों के जहर और विषदंत से जुड़े रहस्य। भविष्य पुराण में बताया गया है कि भाद्र कृष्ण शुक्ल पक्ष के दिन नाग पंचमी का त्यौहार मानने के पीछे एक बड़ा कारण ये है कि नागदंश से बचाव। कहते हैं कि इस दिन नागों की पूजा करने से नाग डसता नहीं है। इस पुराण में बताया गया है कि नाग कब जहरीला होता है और कैसे किसी को काटता है। इतना ही नहीं, किस तरह के सांप के काटने का कैसा प्रभाव होता है यह भी इस पुराण में बताया गया है। सांप के दांत जन्म से सात दिनों के बाद निकल आते हैं और 21 दिनों बाद सांप जहरीला हो जाता है, यानी किसी को अपने विष से मृत्यु के मुंह में पहुंचा सकता है। जैसे ही सांप किसी को डसता है तुरंत अपने जबड़े से तीक्ष्ण विष छोड़ता है और फिर विष इकट्ठा हो जाता है। जिन सांपों के दांत लाल, पीले या सफ़ेद होते हैं वह कम विषैले होते हैं। ऐसे सांप की आयु भी कम होती है। सांपों के बत्तीस दांत और चार विष दांत होते हैं। इन विष दांतों के नाम हैं मकरी, कराली, कालरात्रि और यमदूती। इन चारों दांतों के काटने का अलग अलग प्रभाव होता है। यमदूती नाम की दांत सबसे छोटी होती है। इस दांत से सर्प जिसे काटता है उसकी तुरंत ही मृत्यु हो जाती है। सांप का विष दाहिने आंख के समीप होता है। क्रोध करने पर विष पहले मस्तिष्क में पहुंचता है, फिर धमनी में और उसके बाद नाड़ियों से होता हुआ विष दंत में पहुंचता है। सांप के हर दांत पर एक विशेष चिन्ह पाया जाता है जो हर दांत पर क्रमशः चार महीने में उभरता है। भविष्य पुराण में बताया गया है कि सांप आठ कारणों से किसी को डसता है। दबने से, भय से, मद से, पहले के वैर से, भूख से, विष का वेग होने से, संतान की रक्षा के लिए और काल की प्रेरणा से। जब सांप काटने पर चार दांत के निशान नजर आए तो समझना चाहिए कि सांप ने काल की प्रेरणा से काटा है। इसमें मृत्यु की संभावना सबसे अधिक रहती है। हमारे प्राचीन ग्रंथों में से एक भविष्य पुराण में सांपों से जुड़ी कई आश्चर्यजनक बातें भी बताई गई हैं। उसमें बताया गया है कि नागों के प्रजनन का समय ज्येष्ठ और आषाढ़ मास होता है। इन दिनों नाग मैथुन करते हैं, यानी यह महीना सांपों के गर्भ धारण का समय है। वर्षा ऋतु के चार महीने तक सांपिनी गर्भ धारण करती है और कार्तिक के महीने में सपिनी प्रसव करती है, यानी अंडे देती है। गर्भवती नागिन एक बार में 240 अंडे देती है। नाग अपने अंडों को स्वयं खा जाता है। ईश्वरीय कृपा से जो अंडे बच जाते हैं उनसे नागों का वंश आगे बढ़ता है। सोने के समान आभा वाले अंडे से नाग का जन्म होता है। लंबी रेखाओं से युक्त अंडों से नागिन उत्पन्न होती है। पुराण के अनुसार नागों में भी नपुंसक पैदा होते हैं। इनके बारे में बताया गया है कि ललिमा युक्त अंडे से जन्म लेने वाले नाग नपुंसक होते हैं। अंडे से बाहर आने के केवल सात दिनों बाद ही सपोलों का रंग काला हो जाता है। अंडे से बाहर आने के 21 दिन बाद नाग के विष दंत आ जाते हैं और 25 दिन बाद नागों में किसी के प्राण छीनने की क्षमता आ जाती है। नाग दीर्घायु होते हैं। अगर यह अकाल मृत्यु से बच जाएं तो 120 वर्ष तक जीवित रह सकते हैं। जो सांप समय से पहले जन्म ले लेते हैं उनका विष मंद होता है और उनकी आयु भी कम होती है। मनुष्य की तरह सांप के भी बत्तीस दांत होते हैं। इनके चार विषैले दाढ़ होते हैं जिनके नाम है मकरी, कराली, कालातरी और यमदूती। सांप जब किसी को काटकर पूरा विष उगल देता है तब पेट के बल उल्टा लेट जाता है। इस प्रकार से सांप जिसे काट लेता है उसका जीवित बचना बड़ा ही कठिन होता है। सांप के 240 सूक्ष्म पैर होते हैं, इसलिए दिखाई नहीं देते। चलते समय यह पैर बाहर निकल आते हैं, अन्य समय शरीर में प्रविष्ट कर जाते हैं। भविष्य पुराण के समय सांप के काटने से जिनकी मृत्यु होती है वह अधोगति को प्राप्त करते हैं और अगले जन्म में बिना विष वाले सांप होते हैं। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। मेरी नई नई वीडियोस के लिए मेरा चैनल Subscribe कीजिए। धन्यवाद।